घनश्याम तिवारी जी, घनश्याम तिवारी।
नमस्कार आपको, दर्शकों को और को पैनलिस्ट को। दुष्यंत कुमार की कविता है, खास सड़कें बंद हैं तब से मरम्मत के लिए, यह हमारे वक्त की सबसे बड़ी पहचान है।
वाह। मरम्मत के लिए ये वक्त की सबसे बड़ी पहचान
ये खास सड़कें संसद हैं। कल नुमाइश में मिला वो चीथड़े पहने हुए, मैंने पूछा नाम तो बोला कि हिंदुस्तान है, मुझ में रहते हैं करोड़ों लोग, चुप कैसे रहूं, हर गजल अब सल्तनत के नाम एक बयान है।
जितने पहने हुए सल्तनत के नाम एक पैगाम
ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि संसद ठप है और सरकार ने संसद को ठप किया है, क्योंकि सरकार चाहती है कि हम सब उसके चुनिंदा पूंजीपतियों को इस तरीके से देखें जैसे इंडिया, इंडिया टुडे ने एक तस्वीर छापी है। मैं इंडिया टुडे कॉन्क्लेव को बधाई देना चाहता हूं। आप सोचिए कितना मजबूत मंच है जिसके हम सब हिस्सा हैं। मुझे लगता है इसके लिए ताली बजानी चाहिए आप सभी लोगों को। इंडिया टुडे कॉन्क्लेव में देश के प्रधानमंत्री बोलेंगे, देश के अनेक मंत्री बोलेंगे, फ्राइडे को भी बोलेंगे और सैटरडे को भी बोलेंगे। सैटरडे को संसद नहीं चल रही तब भी बोलेंगे। सोचिए ये इंडिया टुडे कॉन्क्लेव में मंच पर जाकर के बोल सकते हैं, लेकिन संसद में जहां पे इनके पास भारी बहुमत है चुप रहते हैं, घुस नहीं सकते। क्या आपने देश के प्रधानमंत्री को संसद में घुसते देखा है? क्यों चुप है?
से देखा है मतलब?
जब इस, इस सत्र में क्या आपने देखा है? क्या इस नहीं, क्यों नहीं चलने दे रहे आप लोग?
भाई सत्र में तो सत्र चलेगा तब घुसेंगे ना, क्यों नहीं चलने दे रहे हम?
मैं बात पूरी करता हूं, मैं बात पूरी करता हूं। देश के प्रधानमंत्री ने तय किया है कि संसद को चलने नहीं देना है। क्यों तय किया? जब इस सत्र के पहले भाग में वो तीन घंटे बोले तो पहली बार संसद में क्या गूंज रहा था? इंडिया इंडिया नहीं गूंज रहा था। ये लोग अपने आप को देश का सबसे बड़ा राष्ट्रभक्त मानते हैं। क्या भारतीय जनता पार्टी के सौ सांसद इंडिया इंडिया चिल्ला रहे थे? नहीं, वो मोदी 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 चिल्ला रहे थे। और दूसरी तरफ लोग क्या चिल्ला रहे थे? अडानी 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 चिल्ला रहे थे। जब प्रधानमंत्री जी ने यह दृश्य देखा, उसके बावजूद तीन घंटे वो एक शब्द नहीं बोल पाए। ये भारतीय जनता पार्टी के अटल आडवाणी युग का समापन था, नरेंद्र आडवाणी युग की बुनियाद थी। तो ये जो नरेंद्र अडानी युग का की जो बुनियाद है, इसमें संसद नहीं चलेगा, उनके पूंजीपतियों को इस तरीके से रख रखाव होगा, लेकिन जो देश के मुख्य मुद्दे हैं, जो इंडिया टुडे ही कहता है कि देश में 18 से 24 साल के लगभग 50% युवा बेरोजगार हैं। यहाँ पे बहुत सारी आ, महिलाएं हैं, लड़कियां हैं, सब की इच्छा होगी कि जाके काम करें। पिछले 8-9 साल में आप देखिए फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन लगातार गिरता रहा है। क्या किया है इन्होंने? मैंने इंडिया टुडे के मंच पर अनेक बार पूछा है, ये लोग कहते हैं कि इन्होंने लगभग 33 करोड़ लोगों को मुद्रा लोन दिया है। यहाँ पे कम से कम 200 लोग हैं, आप खड़ा, हाथ खड़ा कीजिए, क्या आप में से किसी को मुद्रा लोन मिला है? क्या आप किसी को किस, जानते हैं कि किसी, किसी को मिला हो?
वो दस बीस हजार रुपए वाला है।
तो जो सरकार निरंतर झूठ बोलती है, जिसकी इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है कि आपको, आपको लोन मिलेगा कि नहीं मिलेगा, लेकिन अदानी जी को लोन मिलेगा, कोई इंटरेस्ट नहीं है कि आपकी रोजगार लगेगी कि नहीं लगेगी, लेकिन संसद ठप रहेगी। क्यों? क्योंकि राहुल गांधी को माफी मांगना है। अगर राहुल गांधी को माफी मांगना है, आप संसद चलने दीजिए।
अच्छा, अब राहुल के साथ हैं या नहीं ये तो बता दिए, बाकी भाषण तो हो गया।
सर, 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 मैं ये कह रहा हूं कि मैं संसद के साथ हूं। मुझे लगता है कि ये जितने भी लोग हैं, ये जितने भी लोग हैं, ये सब
नहीं, राहुल के पक्ष में है या नहीं?
वो ठीक है, पार्लियामेंट के साथ हूं।
वोट इसलिए करते हैं, ये सब लोग, सभी लोग इसलिए वोट करते हैं कि, आ, कि संसद में आपका जो प्रतिनिधि चुना जाए वो आपके रोजगार की बात करे, वो आपके शिक्षा की बात करे, आपके स्वास्थ्य की बात करे, इसलिए नहीं क्योंकि प्रधानमंत्री डरे हुए हैं तो सा-, सारी समूची संसद बंद है और रोज नए बहाने बनाए जा रहे हैं।
ये
इंडिया टुडे कॉन्क्लेव में तो जा सकते हैं, लेकिन वो संसद जो आपके घर के बगल में है वहां नहीं जा सकते।
जवाब दीजिए सुधांशु जी, क्योंकि थ्री वर्सेस वन है।
देखिए ऐसा है, पता नहीं उन्होंने भी शेर सुना दिया, इन्होंने भी, तो मैं अब मैं नहीं नहीं वो तो सर वो एक अकेला सब पे भारी है इधर।
थ्री वर्सेस वन नहीं है, टू हंड्रेड थ्री वर्सेस वन है। बोलिए बोलिए ना, देशभक्ति का सच, अरे भारी नहीं है, देश पे भारी है, बेरोजगारी है, महंगाई है, बहुत भारी है, इतना भार बढ़ चुका है, हटाना है, इतना भारी है।
और सुनिए तो मुझे पूरा वाक्य होने दीजिए। और सुनिए, उधर उधर जो एक अकेला है ना, सुनिए, अरे सर ये उधर जो एक अकेला है वो बाकी किसी भारी ना भारी, अपनी पार्टी बहुत भारी है, एक सौ सैंतीस साल में ला के सबसे बुरे दौर में लाके खड़ा कर दिया, दो बार नेता प्रतिपक्ष बनने की स्थिति नहीं आई।
<laughs>
कह रही मैं तो मैं इन दोनों को एक एक इनको इनके बारे में एक एक लाइन बताता हूं जो इनके विचारधारा के कवियों ने लिखी है और मोदी जी के आगमन से बहुत पहले जब भाजपा का कुछ भी नहीं था। समाजवादी पार्टी का प्रतिनिधित्व करते हैं। समाजवादी के एक बहुत बड़े कवि थे अदम गोंडवी, समाजवादी थे, और बाद में उन्होंने समाजवादियों के अंदर जिस प्रकार का भ्रष्टाचार और अपराध आता देखा तो उन्होंने एक पंक्ति लिखी थी कि काजू भुना है प्लेट में, विस्की गिलास में, उतरा है रामराज यों विधायक निवास में। और आगे की लाइन ये थी, पक, मेरे वर्ड नहीं है उनके, पक्के समाजवादी हैं तस्कर हो या डकैत, कितना असर है खादी के उजले लिबास में। ये किसने लिखा? आपके कवि ने लिखा, आपके लिए, हमारे ने। अब इनके लिए बंशीधर शुक्ल थे, स्वतंत्रता आंदोलन में कांग्रेस के लिए जेल गए, अब मेरे ख्याल से त्यागी जी ने जरूर नाम सुना होगा, ऑल इंडिया रेडियो में जॉब करते थे। पचास के दशक में ही उन्होंने देखा, जैसे आजादी के बाद पचास साठ के दशक में जब उनको लगा कि इतना भ्रष्टाचार कांग्रेस में आने लगा था, उन्होंने एक कविता लिखी, हुईगा स्वतंत्र भारत हमार, वो थोड़ा अवधि में है। तो उन्होंने कहा, कॉलेज की सब खिड़की स्वतंत्र, टीचर लड़का लड़की स्वतंत्र, हाकिम स्वतंत्र हरहा स्वतंत्र, गलियार घूर चरहा स्वतंत्र, परतंत्र हुए ईमानदार, हुईगा स्वतंत्र भारत हमार। मेरे ख्याल से तब ना भारतीय जनता पार्टी थी न मोदी जी थे, जिस जमाने में आप ही के लोगों ने ये दो चीजें आप लोगों के लिए लिखी थी। इसीलिए मैंने विनम्रता से पूछा है, क्या मुलायम सिंह जी के ऊपर डिस्प्रोपोर्शनेट एसेट के केस हमारे सत्ता में आने से बहुत पहले से नहीं चल रहे हैं? ये बताइए, 95 96 के दौर में क्या कांग्रेस के ऊपर मनमोहन सिंह जी के जमाने के टू जी सी डब्ल्यू छोड़ दीजिए, नहीं नहीं सुनिए ना ना ना, मैं तो ये कह रहा हूं ना, मनमोहन ये मनमोहन सिंह जी का दौर छोड़ दिए, नरसिम्हा राव जी देश के पहले प्रधानमंत्री थे, प्रधानमंत्री पद से हटने के बाद उनको भ्रष्टाचार के मुकदमों में जाके खड़ा होना पड़ा।
आप बस उनकी प्रथाओं का निर्वहन कर रहे हैं। हाँ नहीं, अच्छा।
हम थे क्या उस समय? राजीव गांधी जी के ऊपर बोफोर्स का आरोप लगा, भारत के पहले प्रधानमंत्री थे जो सीधे किसी भ्रष्टाचार में के आरोप में घेरे में आए। हम थे क्या उस समय? सब आपका चरित्र है भ्रष्टाचार, और इस समय सारे के सारे मिलकर एक हो गए हैं और सब मिला के कर रहे हैं हाहाकार। और इसलिए मुख्य मुद्दा भ्रष्टाचार है। दो ही चीजें हैं, अपना अपना परिवार बचाना है और अपना अपना भ्रष्टाचार बढ़ाना है।